संख्याओं को गिनने में होने वाली सामान्य गलतियां। आज हम बच्चों को संख्याओं को गिनने में होने वाले कुछ सामान्य गलतियों के बारे में बताएंगे। यहाँ पर मैंने कुछ वस्तुएं रखी हैं। आइए सबसे पहले इन वस्तुओं को गिनते हैं। 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 7। अब मैं इन वस्तुओं की व्यवस्था को थोड़ा बदल दूंगी। क्या वस्तुओं की संख्या अब 7 से कम है या अधिक? आइए इन्हें दोबारा गिनते हैं। 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 7। यह तो अभी भी 7 ही हैं। इस गतिविधि से हमने सीखा कि वस्तुओं को फिर से व्यवस्थित करने से उनकी संख्या में बदलाव नहीं होता है। अब मैं वस्तुओं को दोबारा व्यवस्थित करूंगी और हम उनकी संख्याओं को फिर से गिनेंगे। आइए इन्हें दोबारा गिनते हैं। 1, 2, 3, 4 और 5। अब वस्तुओं की संख्या 7 से कम है। अब हम बच्चों से एक छोटा सा कार्य करवाएंगे। बच्चों की कॉपी में आज की तारीख और यहाँ पर दी गई वस्तुओं के चित्र को उतारिए। अब बच्चों को प्रत्येक प्रश्न के लिए सही या गलत का चिन्ह लगाने के लिए कहिए। जैसे पहले प्रश्न में क्या दोनों ओर वस्तुओं की संख्या समान है? हाँ के लिए सही का चिन्ह लगाइए और नहीं के लिए गलत का। अभ्यास को पूरा करने के बाद बच्चों के कार्य की तस्वीर लीजिए और उसे व्हाट्सएप ग्रुप पर भेज दीजिए।